एक बेटी को इस तरीके से जलील करवा रहे हो आप लोग। हाँ, और फिर ऊपर से मुझसे ही कह रहे हो कि मैं इन्हें माफ कर दूं। मेरे में इतनी हिम्मत नहीं है कि मैं इन्हें माफ कर दूं, इतनी हिम्मत नहीं बची मुझ में। मेरे दोस्तों के, मेरे भाइयों के फोटो लगा लगा कर मुझे कह रहे हैं, गंदे मुझे बदनाम कर रहे, ट्रोल कर रहे गंदे तरीके से। आप बताओ, आप अगर आपकी बेटी का फोटो, आपकी बहन का फोटो कोई इस तरीके से छोड़े, नंगा करके छोड़े उसको, हाँ, तो क्या आप सहन कर लेते? आप सहन कर लेते कि मैं समाज के लिए कुछ अच्छा करना चाह रही थी? ये बदकिस्मती रही कि इन्होंने मेरे फेसबुक आईडी को उड़ा दिया, और फेसबुक के माध्यम से मैं आप सबसे आज लाइव आके कहती सारी चीजों को। मुझे मजबूर कर दिया है, मेरे मेरे मुझे मजबूर कर दिया आज इन्होंने। अगर मेरे कुछ भी होता है तो इसके जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ ये लोग होंगे। किसी ने मेरी तकलीफ को नहीं देखा। मैं मुझे आज बीस दिन हो गए, प्रशासन ने मेरी सुनवाई नहीं करी, इन्होंने अप्रोच लगवा दी। उसके बाद मैंने कोर्ट से करवाया है। यदि आप लोग ऐसा कहते हैं कि मैंने गलत किया है तो आज के बाद कहते रहना, क्योंकि मेरे साथ बहुत बुरा किया इन्होंने। औरत के पास उसकी सबसे बड़ी दौलत उसकी इज्जत होती है, और मुझे नंगा कर दिया इन्होंने समाज में। क्या करना भाई, क्यों कर रहे हो मेरे साथ ऐसा, क्यों? जाते जाते एक ही बात कहूंगी कि किसी भी इंसान को इतना टॉर्चर मत करना। जो भी तुमसे ये सब करवा रहा है उसको तो पुलिस पता लगा ही लेगी, और तुम लोगों को भी कोई नहीं छोड़ेगा मेवात में। इतनी बुरी भी नहीं है ये मेवात कि तुम लोगों को रहने से। मेरे को बहुत लोग चाहते हैं, बहुत भाइयों को मेरे साथ प्यार है, नौजवान साथियों को मेरे साथ प्यार है। मेरे साथ इतना बुरा किया है इन्होंने, मेरे फेसबुक आईडी तक उड़ा दी इन लोगों ने। रोजों में भी नहीं मुझे रुकने दिया। मैंने क्या बिगाड़ा है भाई तुम्हारा? मैं क्या कर रही हूँ ऐसा? इंसान की अपनी पर्सनल लाइफ भी होती है, तुम वो पर्सनल चीजें डाल डाल कर कभी वीडियो डाल रहे हो टिकटॉक की, कभी मेरे कॉलेजेस के फोटो डाल रहे हो, कभी मेरे फ्रेंड सर्कल के फोटो डाल रहे हो। क्यों क्यों भाई बहन बेटी नहीं है तुम्हारे घर में? आ? तुम भी गरीब फैमिली से ही हो, इतने रिच नहीं हो तुम, ठीक है? मैंने इसी वजह से उस दिन से तुम्हें माफ किया था, पर अब नहीं। हो सकता है मैं आप सबके बीच में अब दोबारा ना आ पाऊं। अल्लाह हिदायत दे सबको। ठीक है भाइयों, खूब ट्रोल करना आज के बाद। अलविदा।